प्यार के लिए इन एक्टर्स ने तोड़े मजहब की दीवार, शादी कर बदला अपना धर्म। कहते हैं प्यार का कोई धर्म नहीं होता। इस कहावत को ग्लैमर इंडस्ट्री के कई सेलेब्स ने सिद्ध करके दिखाया है, जहां एक्टर्स ने प्यार के लिए मजहब की दीवारों को तोड़ सामने वाले को अपनाया है। टीवी से लेकर फिल्म इंडस्ट्री में कई ऐसे सेलेब्स हैं जिन्होंने समाज की चिंता किए बिना अपने पार्टनर संग शादी करने के लिए धर्म बदला। जानते हैं कुछ ऐसे ही कलाकारों के बारे में। Actress Ayesha Takia film Wanted से लाइमलाइट में आई थी। आयशा टाकिया ने बॉयफ्रेंड फरहान आजमी से शादी करने के लिए धर्म बदला। उन्होंने अपने प्यार की खातिर इस्लाम को अपनाया। इस शादी से कपल को एक बेटा है। एक्ट्रेस अमृता सिंह का जन्म सिख मुस्लिम फैमिली में हुआ था। अमृता बचपन से सिख धर्म को फॉलो करती थी, लेकिन फिर सैफ अली खान से शादी करने के लिए अमृता सिंह ने इस्लाम कबूल कर लिया था। उनकी इस्लामिक वेडिंग हुई थी। इस शादी के तेरह साल बाद कपल ने तलाक ले लिया था। दो हज़ार चार में दोनों का तलाक हो गया। इस शादी से उन्हें दो बच्चे हैं, सारा और इब्राहिम। धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की सदाबहार जोड़ी आज भी फैंस की फेवरेट बनी हुई है। ये कपल रिलेशनशिप गोल्स देता है। पहले से शादीशुदा धर्मेंद्र को हेमा मालिनी से प्यार हो गया था। वे अपनी पत्नी को तलाक नहीं देना चाहते थे, लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट के तहत दूसरी शादी भी नहीं कर सकते थे। इसलिए धर्मेंद्र ने हेमा मालिनी से शादी करने के लिए इस्लाम को कबूला और अपने प्यार से शादी भी की। तभी से धर्मेंद्र के दो अलग अलग परिवार हैं। शर्मिला टैगोर अपने दौर की खूबसूरत अभिनेत्रियों में शुमार रही थी। उन्हें दिग्गज क्रिकेटर मंसूर अली पटौदी से प्यार हो गया था। उनसे शादी करने के लिए शर्मिला ने इस्लाम को कबूल कर लिया था। शादी के बाद उनका नाम आयशा बेगम हो गया था। शर्मिला मंसूर अली पटौदी के तीन बच्चे हैं, सैफ अली खान, सबा, सोहा अली खान। टीवी एक्ट्रेस दीपिका कक्कड़ इब्राहिम ने अपने को स्टार शोएब इब्राहिम से शादी की। शादी के बाद दीपिका ने इस्लाम कबूल किया। रिपीट, शादी के बाद दीपिका ने इस्लाम कबूल किया, जिसके बाद उनका नाम फैज़ा लिखा गया। दीपिका कक्कड़ को उनके इस फैसले के लिए काफ़ी ट्रोल भी किया गया। एक्ट्रेस हेजल कीच ने इंडियन क्रिकेटर युवराज सिंह से शादी की है। युवराज से शादी करने के लिए हेजल ने सिख धर्म को अपनाया। शादी के बाद हेजल का नाम कौर लिखा गया। सुनील दत्त और नरगिस की जोड़ी ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन हिट रही थी। सुनील दत्त से शादी के रिपीट सुनील दत्त से शादी के लिए नरगिस ने इस्लाम से हिंदू धर्म को कबूला था। संजय दत्त कपल के लाडले बेटे हैं।